पिक्सल 5 का ओएस जो कि android 12 का Hentai os के नाम से पॉपुलर है, इसका एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है हमारे Mi 11x, Poco F3 और K40 device के लिए। और इसे फ़िलहाल मैं अभी यूज कर रहा हूँ वन डे से, और क्या कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है, परफॉर्मेंस वगैरह, वो सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। बस वीडियो को आपको पूरा लास्ट तक वॉच करना है और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और नए हैं तो channel को सब्सक्राइब। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं कैमरे में फ़िलहाल वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ और इसका जो डिफ़ॉल्ट जी कैम है वो नॉर्मल सा रहता है, लेकिन आप अलग से जी कैम डाल के 4K का 60 एफ पी एस यहाँ पे यूज कर सकते हो और वीडियो रिकॉर्डिंग आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। तो 4K video recording यहाँ पे इनेबल आपको दिखाई देता है 60 एफ पी एस की तरफ से, बस आपको यहाँ पे जी कैम डालना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ पे बेनिफिट है जो ले सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे अगर इसके अबाउट की बात करें तो आपको अबाउट में पिक्सल 5 देखने को मिलता है, क्योंकि ये उसी का एक ओएस है। जहाँ पे अगर हम एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो android 12 आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, जिसमें दिसंबर 5 का ही सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिलता है जो कि लेटेस्ट है। 1 अक्टूबर का यहाँ पे गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है और यहाँ पे और यहाँ पे रीडिस्ट्रिब्ट का कर्नल यूज किया गया है। बैक के ऊपर आने के बाद आपको देखने को मिलता है टिप्स एंड सपोर्ट, जैसा कि पिक्सल डिवाइस में देखने को मिलता है। सिस्टम के अंदर आपको यहाँ पे दिखाई देगा रीसेट का ऑप्शन, बाकी यहाँ पे मल्टी यूजर्स अकाउंट ऑप्शन देखने को मिलेगा। बैकअप में आप बहुत सारी चीज़ों को बैकअप कर सकते हो अपने जीमेल के अकाउंट के ऊपर। अपडेटर का कोई भी यहाँ पे लेना देना है नहीं, तो इसे आप चेक मत करना, क्योंकि यहाँ पे इंस्टॉलेशन मेथड पीसी का है और इंस्टॉलेशन मेथड आगे में मैं आपको बता दूंगा। और मैंने है जो पहले भी आपको पिक्सल का या Hentai os का जो वीडियो प्रोवाइड किया है उसमें इंस्टॉलेशन बताया है, सेम प्रोसेस आपको यहाँ पे भी फॉलो करना है। प्रीवेट रिंगिंग और यहाँ पे पावर बटन देखने को मिलता है, जहाँ पे असिस्टेंट आप इनेबल कर सकते हो, जो कि आपको वर्किंग देखने को मिल जाता है। और लेकिन यहाँ पे आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, जो कि 73.1 एम बी का है। तो पहले वाला जो अपडेट था उसमें भी डाउनलोड करना पड़ता था और यहाँ पे भी डाउनलोड करना पड़ता है, जबकि कोई कोई जो कस्टम रोम आते हैं पिक्सल के उनमें आपको बाय डिफ़ॉल्ट डाउनलोडेड दिखाई देता है, बट यहाँ पे आप यूज करते हो तो डाउनलोड करो, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हो। यहाँ पे टू बटन ही देखने को मिलता है, ट्रिपल बटन और जेस्चर्स वगैरह एक और जो ऑप्शन होता है उसका ऑप्शन यहाँ पे दिया नहीं गया। बाकी ओपन कैमरा में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है प्रीव्यू, और यहाँ पे वन हैंडेड मोड भी आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करता है। तो इस ओएस को डालने के बाद ऐसा लगता है कि आपका डिवाइस भाई पिक्सल 5 का डिवाइस बन चुका है। बाकी यहाँ पे लाइव ट्रांसलेशन वगैरह देखने को मिलेगा जो कि वर्किंग है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सेफ्टी एंड इमरजेंसी, जो कि गूगल का ही फीचर्स दिखाई देता है। साथ साथ सिक्योरिटी के अंदर आपको फिंगरप्रिंट और बाकी आपको लॉक स्क्रीन पासवर्ड देखने को मिलता है। और आप देख सकते हो यहाँ पे एनिमेशन कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आता। एक्सेसिबिलिटी के अंदर वही आपको साउंड एम्पलीफाइंग और live caption, translation, vibrate, haptic, switch access वगैरह देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पे यूज है जो कर सकते हो, काफ़ी अच्छे तरीके से काम करेगा। और आप यहाँ पे नोटिस करोगे जब भी मैं एक्स्ट्रा डार्क को ऑन करता हूँ तो यहाँ पे जो आइकन है ना, इस पर आपको एक अलग सा इफेक्ट देखने को मिल रहा होगा। अगर आपको यहाँ पे नोटिस करोगे तो नज़र आएगा, जो कि देखने में अच्छा लगता है। तो हल्का फुल्का एनिमेशन और भी ज़्यादा पहले से बेटर और इम्प्रूव किया गया है। बाकी प्राइवेसी के अंदर वही आपको कैमरा और माइक्रोफोन ब्लॉक करने का ऑप्शन मिलता है। इनका जो डैशबोर्ड है वो आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी अगर हम आते हैं यहाँ पे जो कि हमारा डिस्प्ले है, तो डिस्प्ले के अंदर आपको देखने को मिलता है स्मूथ 120 और 60 तक का ऑप्शन, जो कि आप यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे टैप टू वेकअप आपको देखने को मिल जाएगा। और जो कलर का ऑप्शन है ना, इसका जो प्रीव्यू है ये इस बार चेंज कर दिया गया है। पिछले वाले अपडेट में थोड़ा डिफरेंट हमें प्रीव्यू देखने को मिलता था, बट अब यहाँ पे थोड़ा सा बदल दिया गया है। बाकी यहाँ पे और भी ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं कलर के अंदर, जो कि आप देख सकते हो। तो अलग-अलग ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं ताकि आप अपने डिस्प्ले का कलर काफ़ी अच्छे तरीके से एडजस्ट कर सको। बाकी डार्क मोड और यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइमिंग के पास जो है, यानी स्क्रीन आउट टाइम, वहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है स्क्रीन अटेंशन का। ये अगर आप ऑन रखते हो तो जब तक आप अपने फ़ोन को यूज करते रहोगे, अपने फ़ोन के कैमरे के सामने रहोगे, आपका स्क्रीन लॉक नहीं होता, चाहे यहाँ पे टाइमिंग कितना भी सेट किया हुआ हो। ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। लेकिन यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन के अंदर दिखाई देता है नाउ प्लेइंग, जो कि फिलहाल अभी ऑन नहीं हो रहा, तो यहाँ पे ये वर्किंग नहीं है। साथ ही साथ जो कि आपको android 12 के साथ गेमिंग मोड प्रोवाइड किया गया था, जिसमें एफपीएस मीटर वगैरह होता है, वो भी यहाँ पे भी फिलहाल काम नहीं कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे गेमिंग मोड को ऑन कर रखा है, लेकिन मैंने यहाँ पे बीजीएमआई को प्ले किया और मुझे कोई भी रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिला। और यहाँ पे मैंने कुछ देर पहले ही ओपन किया था, लेकिन यहाँ पे ये फिर से रिलोड ले रहा है। और जितना भी मैंने गेमिंग किया ना भाई, गेमिंग मुझे काफ़ी मक्खन जैसा देखने को मिला, ना ही कोई हीटिंग और ना ही यहाँ पे है जो ड्रॉप वगैरह देखने को मिला है फ्रेम के अंदर। लेकिन हाँ, बैटरी ड्रॉप जरा सा होता है, तो जैसे आप गेम प्ले करना शुरू करोगे आपका बैटरी ड्रॉप शुरू हो जाता है। तो बैटरी के अंदर मुझे लगा है कि भाई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, क्योंकि अगर गेमर्स हो आप तो आपको यहाँ पे बैटरी के मामले में थोड़ा सा शिकायत होने वाला है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है थीम का सपोर्ट, जो कि फुल्ली आपको वर्किंग देखने को मिल जाएगा। कलर आप यूज कर सकते हो अलग से बेसिक, और जो वॉलपेपर के साथ कई सारे कलर दिखाई देते हैं ना, वो यहाँ पे नहीं है, सिंगल कलर ही है। बाकी यहाँ पे कई सारे आपको और भी वॉलपेपर के कलेक्शन देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यूज कर पाओगे। बाकी अगर आपको थर्ड पार्टी यूज करना है तो आप थर्ड पार्टी भी यहाँ से जो पिक कर सकते हो, और उसके जो कलर हैं वो पूरे सिस्टम पे अप्लाई हो जाते हैं। तो ये भी चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी सही देखने को मिला। अब आप यहाँ पे देख सकते हो वॉलपेपर के अंदर से कई सारे कलर निकल के सामने आ चुके हैं, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे सही देखने को मिल जाता है। हैप्टिक फीडबैक के अंदर जैसा कि ये ऑफिशियली डॉल्बी को सपोर्ट करता है, वो आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगा, क्योंकि ये एक पिक्सल 5 का रोम है, जिसकी वजह से यहाँ पे डॉल्बी का आपको दिखाई नहीं देता ऑप्शंस वगैरह। बाकी नाउ प्लेइंग यहाँ पे भी आपको वर्किंग दिखाई नहीं देगा। और जब भी आप इसे फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करोगे ना भाई, अपने फ़ोन के रिंगिंग को सेट कर लेना, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट नन रहता है। तो घर से किसी पेरेंट्स का कॉल आ गया ना तो भाई आपने नहीं पिक किया तो समझ लो उड़ता हुआ चप्पल आएगा, कान के नीचे बजेगा।
तो भाई रिंगटोन सेट कर लेना, अदरवाइज बैंड बज सकती है आपके इस रोम को यूज करते हुए। तो मज़े के लिए यूज करोगे, लेकिन ये रोम आपको सज़ा प्रोवाइड कर देगा, तो बच के रहना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है बैटरी। तो बैटरी के अंदर यहाँ पे अगर मैं यूजेज का दिखाऊं तो यूजेज यहाँ पे अच्छे से काम कर रहा है, जबकि आई थिंक पिछले वाले में ये काम नहीं कर रहा था, तो ये सही है। स्टैंड बाय बैटरी भी बहुत कम ड्रॉप होता है, ना के बराबर, जो कि मुझे पसंद आया। लेकिन वहीं पे यूजेज के ऊपर है जो बैटरी ड्रॉप होना शुरू हो जाता है, जो कि थोड़ा सा दुखदाई यहाँ पे हो जाता है। बाकी यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री वगैरह बाकी अदर चीज़ें हैं जो काम कर रहा है। और देख सकते हो भाई वॉलपेपर के अनुसार यहाँ पे जो कलर है, आइकन है, बिल्कुल ही मैच करता है, जो कि मुझे पसंद आया। बट एक और चीज़ यहाँ पे इसकी अच्छी नहीं लगी, वो है यहाँ पे विजर्ट्स, जो कि क्लॉक का, क्योंकि एक सबसे लेटेस्ट अपडेटेड वर्जन है, लेकिन क्लॉक का जो विजर्ट्स है ना वो अभी तक ओल्ड ही हमें देखने को मिलता है। जो एक्स्ट्रा स्टॉप वॉच वगैरह और क्लॉक के नए फॉर्मेट ऐड किए गए थे वो यहाँ पे मुझे मिसिंग लगे हैं। सिंपल से ही क्लॉक ई वाई आपको देखने को मिल जाता है, तो ये इंप्रूव होता तो बेटर होता। बाकी यहाँ पे एट अ ग्लांस वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप यूज कर पाओगे। सिस्टम लॉन्चर भी अच्छे से आपको वर्किंग देखने को मिलता है, कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको नहीं आने वाला। और यहाँ पे गूगल का डिस्कवर ऑप्शन भी मिलेगा। और यहाँ पे डायलर के अंदर आपको कॉल रिकॉर्डिंग देखने को नहीं मिलता, बस यहाँ पे आपको है जो वाईफाई कॉलिंग देखने को मिल जाता है, यानी वो वाईफाई का सपोर्ट आपको मिल जाएगा। रही बात परफॉर्मेंस कैसे निकल के आती है, तो एल वन का सपोर्ट आपको मिलता है, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला अमेजन प्राइम वगैरह में। डिवाइस सर्टिफाइड रहता है तो बैंकिंग के ऐप आप यूज कर पाओगे, सेफ्टी नेट आपको पास मिलेगा। और यह है हमारा मल्टी और सिंगल कोर। तो भाई सिंगल थोड़ा सा वीक है बट इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन मल्टी भाई काफ़ी अच्छा खासा आया है, जैसा कि काफ़ी दमदार मीवे का जो रोम का अपडेट आता है उसमें आता है, तो ये मुझे पसंद आया। बाकी यहाँ पे अनटूटू भी काफ़ी बेहतरीन है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे लगी है वो है हीटिंग, जो कि ओनली ऑन 3.5 गया है, जबकि मी के ऊपर ये 6 और 7 तक जाता है, तो ये मुझे पसंद आया। और बैटरी ड्रॉप यहाँ पे काफ़ी कम शो कर रहा है इस रनिंग के टाइम पे, लेकिन एक्चुअल यूज में थोड़ा ज़्यादा ड्रॉप होता है। और यह है हमारा सी पी यू थ्रोटल, जो कि 93 गया, तो ये भी मुझे पसंद आया है, क्योंकि नॉर्मल मी यू आई पे तो भाई काफ़ी ज़्यादा थ्रोटल होता है, बट यहाँ पे कस्टम जो कि Pixel 5 ओ एस है, Hentai os है, इसमें हमें 93 देखने को मिल जाता है। चार्जिंग स्पीड भी मुझे काफ़ी सही रहेगा, तो चार्जिंग से रिलेटेड मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, ये परफेक्ट तरीके से यहाँ पे काम कर जाता है। तो ओवरऑल मैंने यहाँ पे सारा चीज़ें है जो आपके साथ कर दिया है शेयर, आप इसे यूज कर सकते हो डेली लाइफ में, बस एक दो चीज़ों का आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और इंस्टॉलेशन मेथड बिल्कुल ही सेम टू सेम होने वाला है, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बता दिया था। साथ साथ अगर आप इसके एडिट के ऑप्शन पे जाओगे ना, तो टैप करके आप इसे बाहर नहीं निकाल सकते, नहीं टैप करके आप अंदर डाल सकते हो। आपको लॉन्ग प्रेस करके स्वाइप अप एंड डाउन करना पड़ेगा, जैसा कि बाकी अदर पिक्सल वाले रोम के अंदर देखने को मिलता है। जबकि कई सारे कस्टम रोम में टैप करती है बाहर आ जाता है, वो चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा और सपोर्ट के लिए भाई शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लेके आ सकूँ। कोई क्वेश्चन या डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स का यूज कर सकते हो, मैं जल्द से जल्द रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा, बट थोड़ा सा डिले हो तो भाई गुस्सा मत हो जाना कि यार अकेला बंदा है, सब कुछ देखना पड़ता है, फैमिली, यूट्यूब ग्रुप वगैरह सारी चीज़ें, तो थोड़ा सा टाइम लगता है, तो थोड़ा बहुत वेट कर लिया करो, ठीक है। सो मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट रोम के रिव्यू के साथ, वो भी mi 11x और बाकी अदर वीडियो के डिटेल के साथ। सो प्लीज़ वेट करना, भाग मत जाना कहीं, ठीक है? Bye bye.